नमस्कार, एक बार फिर से मैं आप सभी के सामने उपस्थित हूँ बेहद महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। आप सभी जानते हो कि हाल ही में भारत और चीन के बीच में पेट्रोलिंग समझौता जो है वो साइन किया गया है। आखिर ये क्या है पेट्रोलिंग समझौता और इसके साथ ही कहां-कहां से आपकी सेनाएं हटाई जा रही हैं और कहां का मुद्दा अभी तक सॉल्व नहीं हुआ है, यानी कि कहां से अभी तक आपकी सेनाएं नहीं हटाई जाएंगी, उस पर आज हम डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं। मुद्दा कहां से शुरू होता है, कहां पर अब आपकी सेना नहीं देखने को मिलेगी, ये सारी चीजें इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं और इससे क्या हमें फायदा होने वाला है, इन चीजों पर भी हम बात करेंगे। मेरा नाम है प्राची मिश्रा और SANSKRITI IAS के इस प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। वीडियो शुरू कर लेते हैं, लेकिन इससे पहले आप सभी के लिए एक सूचना भी है। आप सभी जानते हैं दिवाली का ये शुभ अवसर जो है वो आने वाला है, तो इसीलिए SANSKRITI IAS भी आप सभी के लिए एक अच्छा डिस्काउंट ऑफर लेकर के आया है। इसमें आपके UPSC फाउंडेशन कोर्स में आपको 50% का ऑफ मिल रहा है, प्लस यहाँ पर आपको सीसेट कोर्स जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है। पहली बार ऐसा है कि आपको ये कोर्स आपको लाइव क्लासेस के तौर पर दिया जा रहा है। ऑनलाइन लाइव क्लासेस आप इसकी ज्वाइन कर सकते हो मात्र साठ हजार रुपए में, और इसमें आपको सीसेट का कोर्स भी फ्री मिल रहा है। ठीक है, इसके बाद आते हैं यूपी पीसीएस फाउंडेशन कोर्स, जहां पर आपको 70% का डिस्काउंट दिया जा रहा है, तीस हजार में कोर्स मिलेगा और अगेन ये लाइव कोर्स आपको प्रोवाइड करवाया जा रहा है, तो आप लाइव क्लासेस दे सकते हो, कोई रिकॉर्डेड नहीं है आपका ये, आपको रिकॉर्डेड अगर चाहिए तो रिकॉर्डेड भी ले सकते हैं, पेन ड्राइव कोर्स चाहिए तो आप पेन ड्राइव भी ले सकते हैं। लेकिन अगर लाइव कोर्स जो भी बच्चे, क्योंकि बहुत सारे बच्चे कहते थे कि लाइव कोर्स चाहिए हमें, तो फाइनली अब आपके पास लाइव कोर्स अवेलेबल है। ठीक है, इसके तहत ये सभी क्लासेस आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवाई जाएंगी। UPSC फाउंडेशन कोर्स में prelims plus mains and UP PCS में भी आपको प्रीलिम्स एंड मेंस की क्लासेस दी जाएंगी। चलिए अब शुरू कर लेते हैं आज का टॉपिक। पूर्वी लद्दाख में भारत चीन की सेनाएं पीछे हटना शुरू हो चुकी हैं। गलवान जैसी झड़प टालने के लिए अलग-अलग दिन पेट्रोलिंग करेगी और एक दूसरे की सूचना भी देगी। तो यहाँ पर अब ही देखिए, ये जो समझौता साइन हुआ है ना, इसमें ये देखने को मिलेगा कि हमें क्या है, दोनों सरकारें, यानी कि चाहे वो चीन की सेनाएं हो चाहे वो भारत की सेनाएं हो, वो एक दूसरे को इन्फॉर्म करती रहेंगी, यानी कि बातचीत बनी रहेगी दोनों के बीच में। बीच में क्या था, अभी बातचीत बंद हो गई थी, इसी वजह से विवाद बहुत ज्यादा खड़ा हो गया। अभी क्या है, दोनों के बीच में बातचीत बनी रहेगी और चीजें जो है आगे कंटिन्यू चलती रहेंगी। ठीक है, तो ऐसा यहाँ पर फैसला लिया गया है। इस समझौते की कुछ महत्वपूर्ण बातें क्या हो जाती हैं, इनके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। भारत और चीन की सेनाएं पूर्वी लद्दाख सीमा से पीछे हटना अब शुरू हो गई हैं। कहा जा रहा है कि ये आपकी लगभग 28 से 29 अक्टूबर के बीच में दोनों देशों की सेनाएं पूरी तरीके से वहां पर जो जगह है, अपने शेल्टर्स हैं, उनको खाली कर देंगे। न्यूज एजेंसी है आपकी ANI, इसके मुताबिक पूर्वी लद्दाख में डेमचोक और देपसांग पॉइंट, दो पॉइंट है यहाँ पर, कौन कौन सा, एक है आपका डेमचोक पॉइंट और दूसरा है आपका देपसांग पॉइंट। इसमें दोनों सेनाओं ने अपने अस्थायी टेंट जो लगा रखे थे और जो शेड्स लगा रखे थे उनको अब वो हटा देंगे। ये जो अस्थायी टेंट और शेड्स लगाए गए थे, ये जो झड़प हुई थी इसके बाद ही यहाँ पर लगाए गए थे।
गाड़ियां और आपके जो मिलिट्री उपकरण हैं इनको पीछे ले जाया जा रहा है और बोला जा रहा है कि 28, 29 तक सब साफ हो जाएगा। पेट्रोलिंग के लिए सीमित सैनिकों की संख्या तय की गई और ये नहीं बोला गया कि भाई कोई भी देश होगा तो अचानक से हजार, दो हजार, तीन हजार सैनिक वहां पर खड़े कर देगा, पचास हजार सैनिक खड़े कर देगा, नहीं, दोनों देशों के लिए यहाँ पर ये फिक्स किया गया क्योंकि समझौता हुआ है तो दोनों देशों ने अपने अपने पॉइंट्स रखे, तो एक पॉइंट पर जाकर के पहुंचे कि भाई सैनिकों की संख्या जो होगी वो सीमित होनी चाहिए। ये नहीं कि आप हमें धोखा देकर के पीछे से अपना एक पूरा बटालियन खड़ा कर रहे हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको क्या करना है, अगर इधर 500 सैनिक हैं हमारी लाइन पर भारत की सीमा पर, तो उधर चीन की जो बाउंड्री है वहां पर भी आपके 500 ही सैनिक होने चाहिए, इससे ज्यादा नहीं होने चाहिए। ठीक है, ये संख्या कितनी है अभी तक लेकिन इसकी जानकारी नहीं प्रोवाइड करवाई है गवर्नमेंट ने, लेकिन ये कहा है कि संख्या जो है वो तय की जाएगी और उतने ही सैनिक वहां पर रहेंगे। चलिए आगे आ जाते हैं, इसके महत्वपूर्ण बिंदु क्या है तो देखिए देपसांग और डेमचोक से पीछे हटने की जानकारी आप सभी को पता है कि अट्ठारह अक्टूबर को समझौता हुआ था, उस दौरान दी गई थी। ठीक है, बताया गया था कि यहाँ से दोनों सेनाएं अप्रैल 2020 से पहले की स्थिति में वापस लौटेंगी, जैसे पहले वो रहती थी 2020 में, क्योंकि यहाँ पर इनका जो जमावड़ा है, टैंक है, वो सब लग गया था। लेकिन अब जैसे पहले 2020 के पहले जो सीमा हमारी दिखाई देती थी, सेनाएं दिखाई देती थी, वैसा ही अब सारी चीजें हो जाएंगी। साथ ही उन्हीं क्षेत्रों में गश्त करेंगी जहां पर अप्रैल 2020 में किया करती थी। तो अभी आगे आकर के गश्त शुरू नहीं करेंगी, पीछे ही गश्त शुरू करेंगी, वहीं पर अपना टहलती रहेंगी। 2020 में आप देखोगे भारत चीन सैनिकों के बीच जो आपका गलवान झड़प हुआ था, इसके बाद देपसांग और डेमचोक में तनाव बना हुआ था और 2020 से ये कंटिन्यू चला आ रहा था। अभी आप सभी जानते हैं कि ब्रिक्स का सम्मेलन हुआ था, जिसमें जो शी जिनपिंग जी हैं और जो प्रधानमंत्री मोदी जी हैं उन्होंने मुलाकात भी करी थी। और अभी आपका ब्रिक्स प्लस होने वाला है, जिसकी अध्यक्षता यहाँ पर एस जयशंकर प्रसाद करने वाले हैं। तो फाइनल अभी जो इसमें कुछ बिंदु रह गए हैं, ये फाइनल डिसीजन आपका ब्रिक्स प्लस में हो जाएगा। क्या महत्वपूर्ण बिंदु और क्या डिसीजंस हैं वो सारी इसमें ऐड कर दिए जाएंगे। ठीक है, करीब चार साल बाद 21 अक्टूबर को दोनों देशों के बीच नया पेट्रोलिंग समझौता हुआ। विदेश मंत्री एस जयशंकर प्रसाद ने बताया था कि इसका मकसद लद्दाख में गलवान जैसी झड़प को रोकना और पैसे पहले जैसे हालात बनाना है, क्योंकि वहां पर जो निवास करते हैं लोग उनके लिए भी खतरे की स्थिति बनी हुई थी। तो सरकार ये भी चाहती है कि मैं उनको आश्वासन दूं कि आप पूरी तरीके से सुरक्षित हैं, आपको कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं होने वाली है। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं कहां तक हो सकेगी पेट्रोलिंग। देखिए ये है आपका देपसांग, ठीक है, और ये है आपका डेमचोक। ठीक है, पेट्रोलिंग पॉइंट यहाँ पर देखिए टेन है, इलेवन है, इलेवन ए है, ट्वेल्व है और थर्टीन है। ये हमारे पेट्रोलिंग पॉइंट्स हैं बस। और यहाँ पर पेट्रोलिंग पॉइंट जो है वो है फोर्टीन, फिफ्टीन एंड सेवनटीन। तो यहीं तक हमें बस पेट्रोलिंग करनी है, इसके आगे पीछे कोई कहीं पर भी नहीं जाने वाला है। सूत्रों ने बताया है कि डेमचोक के पेट्रोलिंग पॉइंट बफर जोन है और इन पर बाद में विचार किया जाएगा। तो यहाँ पर हमारा जो डेमचोक है इस पर अभी भी थोड़ा विचार होने की आवश्यकता है और कहा गया है क्योंकि ये बफर पॉइंट्स हो जाते हैं दोनों ही देशों के लिए, तो इस पर अभी जो फाइनल डिसीजन है वो नहीं लिया जा चुका है। लेकिन देपसांग का फाइनल है कि पेट्रोलिंग कहाँ होनी है, टेन पॉइंट पर, इलेवन पर, इलेवन ए पर, ट्वेल्व पर और थर्टीन पर। ठीक है, चलिए आगे आ जाते हैं। गलवान घाटी गोगरा हॉट स्प्रिंग्स पर पेट्रोलिंग पर अभी फैसला नहीं आया है। ठीक है, क्योंकि गलवान घाटी पर ही तो आप जानते हैं कि मुद्दा खड़ा हुआ था, आ, सैनिक जो है वो मारे गए थे, भारत के बीस सैनिक जो है वो चीनी सेनाओं ने मार दिए थे। इसके बाद भारत ने चीन के साठ सैनिकों को मार दिया था उसकी जवाबी कार्रवाई में। उसके बाद से स्थिति बहुत ज्यादा बेकार हो चुकी। तो अभी सिर्फ दो जगह पर ही फैसला लिया गया है, अभी भी अपना जो विवादित क्षेत्र है वो बचा ही हुआ है, गलवान घाटी और गोगरा हॉट स्प्रिंग। इस पर जो बात होनी है ये ब्रिक्स प्लस में आपकी बात होनी है। तो बचे हुए पॉइंट जैसे मैंने बताया कि ब्रिक्स प्लस में पूरी तरीके से सामने निकल करके आ जाएंगे। आगे आते हैं, समझौते में लद्दाख के देपसांग के तहत आने वाले चार पॉइंट्स को लेकर के सिर्फ सहमति बनी है, ठीक है, लेकिन डेमचोक के गलवान घाटी और गोगरा हॉट स्प्रिंग्स में गश्त को लेकर के कुछ नहीं कहा गया है अभी तक। देपसांग जैसे मैं बताया कि भारतीय सेना के मुताबिक सैनिक अब गश्त के लिए देपसांग में पेट्रोलिंग पॉइंट ten, पेट्रोलिंग पॉइंट eleven, पेट्रोलिंग पॉइंट eleven A, twelve और थर्टीन तक जा सकते हैं। ठीक है, कि सबके पॉइंट्स डिसाइड होते हैं और वहीं तक ये पॉइंट्स के अकॉर्डिंग ही वहां पर गश्त किया जाता है। आगे बात करते हैं डेमचोक की। डेमचोक में आपके जो पेट्रोलिंग पॉइंट फोर्टीन है यानी कि गलवान घाटी और गोगरा हॉट स्प्रिंग यानी कि पीपी फिफ्टीन एंड पीपी सेवनटीन, इसके बारे में अभी तक कोई भी बात नहीं हुई है, ये बफर जोन है। ठीक है, यहाँ पर गश्त को लेकर के बाद में विचार होगा, ऐसा दोनों देशों ने मिलकर के कहा है। बफर जोन यानी कि ऐसा इलाका जहां दोनों सेनाएं एक दूसरे के आमने सामने नहीं आ सकती हैं, उसको हम क्या कहते हैं, बफर जोन कहते हैं। कि अभी इस पॉइंट पर हमें एक दूसरे के आमने सामने नहीं आना है, that is called buffer zone. ठीक है, ये जोन विपक्षी सेनाओं को अलग करते हैं। ये ऐसे हो जाते हैं कि अगर हमने इस बफर जोन को क्रॉस कर लिया यानी कि हम इनकी सीमा में पहुंच गए हैं, युद्ध की स्थिति बन गई है या फिर कोई जो लाइक सीमा विवाद है वो वहां से शुरू हो जाता है, तो इसी को हम बफर जोन कहते हैं, क्योंकि वो लाइन हमें क्या कर रही है, दोनों को एक दूसरे से अलग कर रही है। अगर इस लाइन को कोई भी क्रॉस करता है तो दोनों ही देश एक दूसरे के खिलाफ जो जंग या, या फिर जो भी जवाबी कार्रवाई है वो कर सकते हैं। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आपको घुसना मना है। कहाँ से हट चुकी है सेनाएं और कहाँ से हट रही हैं, यदि इसकी बात करें तो यहाँ पर यदि इस वाले देखिए, ये जो डार्क येलो में है ये आपका भारत का क्षेत्र है, ये आपका पीओके का क्षेत्र हो जाता है और ये जो चीन ने कब्जा कर रखा है भारत का कुछ पॉइंट ये ये हो जाता है। यहाँ पर बात करूँ तो ये वाला है आपका दौलत बेग ओल्डी, ये है आपका गलवान पॉइंट जिस पर अभी बात नहीं हुई है। ये है देपसांग, यहाँ पर पेट्रोलिंग के लिए बात कही गई है। पैंगोंग ये हो जाता है, डेमचोक ये हो जाता है और हॉट स्प्रिंग ये हो जाता है। तो दो जगह आपकी बची है, एक है आपका हॉट स्प्रिंग और एक है आपका गलवान पॉइंट, और ये दोनों ही बफर जोन है।
ठीक है, तो इसको लेकर के अभी तक कोई भी स्थिति सामने निकल करके नहीं आई है। बाकी जगहों पर बात हो चुकी है कि भाई हमें कहां-कहां से काम करना है। बात करें 2022 में तो किन-किन जगहों से सेनाएं हटाई गई थी, तो दौलत बेग ओल्डी ये वाला जो है यहाँ से सेना हटा ली थी। फिर उसके बाद गलवान पेंगोंग से सेना हटाई गई थी और हॉट स्प्रिंग से सेना हटाई गई थी। 2024 में कहाँ से सेना हटाई जा रही है, तो देपसांग और डेमचोक से आपकी सेनाएं हटाई जा रही हैं। सैन्य वार्ताएं कब कब हुई हैं दोनों देशों के बीच में, जब इस तरीके की स्थिति उत्पन्न हुई है, युद्ध जैसी, या फिर आप देखिए कि हालात बहुत ज्यादा सीमा पर खराब हो चुके हैं, तब 2020 में देखेंगे तो आठ बार लगभग बातचीत हुई थी। 2021 में पांच बार लगभग बातचीत हुई है, 2022 में चार, 2023 में तीन और 2024 के फरवरी में यहाँ पर वार्ता हुई है। तो इस, इस लाइक टाइम पर हमने इतनी इतनी बार सीमा विवाद को लेकर के बातचीत करी है और तब भी आप ये सोचिए कि हमने 2020 में आठ बार वार्ता करी सीमा को लेकर के, सेनाओं को लेकर के, लेकिन तब भी कोई हल नहीं निकला क्योंकि उस टाइम तो स्थिति खराब ही थी। 2021 में हमने पांच बार चाइना से बात करने की ट्राई किया और चाइना ने हमसे, लेकिन कोई भी हम बेहद अच्छे नतीजे पर नहीं पहुंचे। फाइनली 2022 में हम एक नतीजे पर पहुंचे हैं, चार बार वार्ता हुई और इसके तहत हमने दौलत बेग ओल्डी, गलवान, पैंगोंग और हॉट स्प्रिंग से अपनी सेनाएं हटा दी। ठीक है, 2023 में तीन और 2024 में सिर्फ और सिर्फ फरवरी में बातचीत हुई थी। अभी आपकी दोबारा से वार्ता हुई है जहां पर हम इस पेट्रोलिंग डिसीजन पर दोबारा से पहुंचे हैं। तीन पॉइंट्स में यदि हम भारत चीन पेट्रोलिंग को समझना चाहें तो हम क्या समझते हैं। सबसे पहला पॉइंट है पीएम मोदी की ब्रिक्स यात्रा, यहीं से ये सारी चीजें शुरू होती हैं। पहला समझौता फाइनल हुआ और ब्रिक्स में मोदी और चीन के जो राष्ट्रपति थे शी जिनपिंग के बीच मुलाकात हुई। कहा जाता था पांच साल बाद दोनों देशों के जो नेता है उन्होंने बातचीत करी थी। ठीक है, और यहाँ पर शांति कायम करने की बात कही गई थी कि हर हाल में हम शांति कायम करेंगे। दूसरा पॉइंट है पूर्वी लद्दाख में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर अप्रैल 2020 की स्थिति को बहाल करने पर, यानी कि 2020 में जैसी स्थिति थी हमें वही स्थिति चाहिए, ऐसा भारत का कहना है। ठीक है, और इस पर चीन और भारत राजी भी हुए हैं। यानी अब चीन की आर्मी उन इलाकों से हटेगी जहां उन्होंने अतिक्रमण कर रखा था, जबरदस्ती जिन्होंने अधिकार जमा रखा था, वहां से अब पीछे हो जाएंगे। भारतीय विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता विक्रम मिस्री ने बताया कि भारत चीन के समवर्ती इलाकों में पेट्रोलिंग के साथ 2020 के बाद उठे मुद्दों को सुलझाने के लिए प्रस्ताव तैयार हुआ है। इन पर दोनों देश आगे कदम उठाएंगे, जो कि अब ब्रिक्स प्लस में होगा, क्योंकि बाकी बातें एस जयशंकर प्रसाद जी करने वाले हैं। आगे आते हैं, गलवान में आप जानते हो 15 जून 2020 को झड़प हुई थी। ईस्टर्न लद्दाख में सीमावर्ती इलाकों में एक्सरसाइज के बहाने सैनिकों को जमा कर लिया था चीन ने। ठीक है, और उसके बाद से वो वहां से भाग नहीं रहे थे। उसके बाद घुसपैठी जो चीन की एक्टिविटीज़ है वो इंडिया में शुरू हो गई थी। भारत के जो सैनिक हैं उनको इसके बारे में पता चलता है, लद्दाख के जो लोग हैं वो बताते हैं कि ऐसी ऐसी चीज़ें यहाँ पर हुई हैं। इसके बाद दोनों देशों के बीच में फायरिंग शुरू होती है जिसमें भारत के 20 सैनिक मारे जाते हैं और इसकी जवाबी कार्यवाही करता है 15 जून को कौन? इंडिया। इसके बाद 60 सैनिक वो उनके वहां के मार गिराता है। ठीक है, तब से ये चीजें बरकरार थी, लेकिन फाइनली अब इस पर एक पॉइंट पर दोनों ही देश पहुंच चुके हैं और ये आशंका लाइक जताई जा रही है कि जल्द ही सारी चीजें नॉर्मल हो जाएंगी। लेकिन चीन पर इतनी जल्दी भरोसा करना तो मुझे लगता है कि बेवकूफ़ी ही होगी। बाकी आपकी इस पर क्या राय है मुझे अवश्य बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें and thank you so much.